माँ कसम तो आगे से हट जा, नहीं तो मैं तेरी फुटबॉल बना दूँगा। ये फ़िल्म की शूटिंग नहीं चल रही है। मैं सच में अपने परिवार को साथ लेकर पिकनिक मनाने जा रहा हूँ।
What?
माँ कसम तो अगर तुम्हारी जगह किसी और कुत्ते ने मेरा रास्ता रोका होता तो मैं उस कुत्ते का खून पी जाता। अरे भाई धर्मा जी, नाराज़ क्यों होते हो? हमें आपका रास्ता रोकने का कोई शौक नहीं है। हमारी आपसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है। आप कहीं भी जा रहे हो, चाहे जहन्नुम में जा रहे हो, लेकिन हेलमेट पहन लीजिए। आपको पता भी है, सरकार ने दो दो लोगों पर भी चालान काटने का ऑर्डर दिया है, और आप तो आठ आठ लोगों को लेकर घूम रहे हो। सुबह से बीस लोगों के चालान काट चुका हूँ। आपको पता भी है, मुझे मजबूर मत कीजिए, हेलमेट पहन लीजिए, नहीं तो मजबूरन मुझे आपका चालान काटना पड़ेगा। माँ कसम, आज तक किसी पुलिस वाले की इतनी हिम्मत नहीं हुई कि धर्मा का चालान काट सके। चालान सोच समझ कर काटना था। अगर मुझे गुस्सा आ गया तो मैं तुम्हारी ज़िंदगी में मौत कर हल चला दूँगा।
Oh my god.
ओए पापा जी, वो मौत का जल नहीं होता, मौत का हल होता है। मौत का हल छोड़िए, मौत का नल चलाइए। आपने मेरी गड़बड़ टू नहीं देखी क्या? उसमें मैंने मौत का नल चलाया तो है। गड़बड़ टू में मैंने मौत का नल चलाकर सारे गुंडों का सफाया कर दिया था। और फिर ये तो एक अकेला पुलिस वाला है, वो भी बूढ़ा।
नहीं, यूँ की सोचने वाली बात है। यहाँ तो आसपास कोई नल है ही नहीं। ये तो मुझे गब्बर सिंह का इलाका लगता है। यहाँ से जल्दी निकलो। मैं तो कहती हूँ ताव के ऊपर मोटरसाइकिल ही चढ़ा दीजिए। ना रहेगा घास, ना बजेगी बेसुरी।
माँ कसम, तो घबरा मत बसंती, अब मैं ऐसा नहीं होने दूँगा। शोले फ़िल्म में कुत्ते गब्बर सिंह ने तुझे बहुत नचाया था। अगर गब्बर मुझे आसपास भी देखा तो मैं उस कुत्ते का खून पी जाऊँगा। अरे भाई, कुत्तों का खून बाद में पीना, मेरी बात सुनिए, हेलमेट पहन लीजिए, नहीं तो मैं आपको पूरे परिवार के साथ अंदर कर दूँगा। माँ कसम, तेरी माँ की बूढ़े, यहाँ सीरियस बात चल रही है और तूने हेलमेट की लगा रखी है। माँ कसम, और कसम है मुझे अपने छह बच्चों की माँ की, आज तेरा हेलमेट का भूत ऐसा उतारूँगा तो आज के बाद किसी को हेलमेट पहनाने के लायक नहीं रहेगा।